हाई बॉइस वेडियो में आपको बताऊंगे एक आसान सी ब्यूटी टिप जिसे इस्तिमाल करके आप अपनी खूपसूर्ती में चार चांद लगा सकते हैं और ये ब्यूटी टिप आप सुर्फ 10 मिनिट के अंदर अप्लाई कर सकते हैं और इससे आप अपने रंग को निखार सकते हैं अगर आप मेरे वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल के आइकन को प्रेस कर दें सारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज का वीडियो सपेशली डेडिकेटेड है बॉइस की ब्यूटी को लेकर क्योंकि बॉइस अपनी ब्यूटी पर सादा ध्यान नहीं दे पाते हैं जिस वज़े से उन्हें टैन होने लग जाता है वो बहुत सारे मारकेट प्रोडक्स को यूज करते हैं पर उन्हें कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है तो आज के वीडियो मैं आपको बताऊंगे एक आसान से face pack के बारे में जिसे आप इस्तिमाल करके अपने skin को और भी जादा glowing और soft बना सकते हैं आपको face pack बनाने के लिए चाहिए एक आलू आप एक आलू ले लीजिए और उसे चोटे टुकडों में काट कर grinder में उसका पेस्ट बना लीजिए अब आपको इस आलू के पेस्ट को एक चमच लेना है एक बाउल में आप एक चमच पेस्ट एक बाउल में दे लीजिए उसके बाद आप इसमें मिला है एक चमच औरेंज पील पेस्ट को यानि की औरेंज के चिलकों को सुखा कर उसका पेस्ट बना लेना है या फिर आप चाहें तो औरेंज के चिलके को डारेक्ट घिसके भी इसका पेस्ट ले सकते हैं औरेंज आपके complexion को improve करता है और आपके skin पे मौझूद infection से fight करता है इसके बाद आपको इसके अंदर मिलाना है एक चममच नीबू का रस नीबू के रस के अंदर मौझूद vitamin C आपके skin को nourish करता है और आपके hair problem से fight करता है और अंत में आपको इसके अंदर मिलाना है एक चम मच राइस पाउडर यानि की चावल का पाउडर चावल का पाउडर एक बहुत अच्छा एकस्फॉलियेटर है और यह आपकी स्किन पे मौजूद डेट स्किन सेल को हटाने का काम करता है इन सब चीज़ों को आप एक बॉल में मिक्स कर लीजे और मिक्स करने के बाद आप इसे अपने फेस पे अप्लाइ करें अप्लाइ करने के बाद आप इसे 30 मिनिट तक छोड़ दीजे और 30 मिनिट बाद आप अपने चाहरे को नॉर्मल पानी से धूलीजे आपको ये remedy वीक में दो बार apply करनी है visible differences देखने के लिए तो इस remedy को वीक में दो बार apply करें और अपने complexion को निखारें अपने skin को soft करें हमें पूरी उमीद है कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया है subscribe करें हमारे चानल को और हमारे वीडियो को like और share करना बिलकुल न भूलें आप ऐसे ही interesting वीडियो को देखने के लिए हमें facebook और instagram पे आज ही follow करें thanks for watching this video see you soon bye bye